हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है अपने इस पॉजिटिव परिवार में। कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। आज के video mai hum discuss करेंगे कि कौन से सेशन के लिए कब तक assignment submit करना है, थ्योरी एग्ज़ाम कब होंगी, ये सब हम आज के video में डिस्कस करेंगे। तो चलो शुरू करते हैं आज की video. फ्रेंड्स, अगर आपकी admission जनवरी, फरवरी, मार्च या अप्रैल में हुई है तो आपका सेशन जनवरी हुआ और जनवरी सेशन को assignment थर्टी सितंबर तक सबमिट करना पड़ता है। अभी assignment submission की date थर्टी वन अक्टूबर तक एक्सटेंड की गई है। अगर आपने अभी तक assignment लिखना शुरू नहीं किया तो आप शुरू कर सकते हो। फ्रेंड्स, ऐसा मत सोचो कि अभी एक मंथ ही बाकी है, मैं assignment कैसे सबमिट करूँ, मुझे अभी तक स्टडी मटेरियल भी नहीं मिला। फ्रेंड्स, आप बुक आने का वेट मत करो, बुक आने में टाइम लगता है। आप स्टडी मटेरियल ऑनलाइन भी डाउनलोड कर सकते हो। अगर आप नहीं जानते कि स्टडी मटेरियल कैसे डाउनलोड करना है तो आप ऊपर आई बटन पे क्लिक करके डिटेल video देख सकते हो। और जनवरी सेशन का एग्ज़ाम दिसंबर में होता है। अगर आपकी admission जून, जुलाई, अगस्त या सितंबर इनमें से हुई है तो आपका सेशन जून हुआ और जून सेशन के स्टूडेंट को assignment थर्टी मार्च तक सबमिट करना पड़ता है और जून सेशन के स्टूडेंट की एग्ज़ाम जून या जुलाई में होती है। फ्रेंड्स, कभी-कभी admission लेने के बाद हम स्टडी कंटिन्यू नहीं कर पाते हैं कुछ रीज़न की वजह से। उसके बाद कुछ साल गैप होने की वजह से हमें याद नहीं आता कि हमने कौन से सेशन में admission ली थी। अपना सेशन जानने के लिए आपको आना पड़ेगा गूगल में। गूगल में आकर आपको सर्च करना है IGNOU admission status. Search करने के बाद आपको admission status IGNOU पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ enrolment number, program code, verification code fill करके सबमिट करना है। यहाँ पे आप अपना admission status देख सकते हो। यहाँ पे आप अपना admission year, admission session, आपकी admission कब तक वैलिड है, ये सब देख सकते हो। यहाँ पे आप अपने study center code, regional center code, ये सब देख सकते हो। आपने कौन-कौन से सब्जेक्ट लिए हैं ये सब आप यहाँ से चेक कर सकते हो। तो इस तरह से आप अपना admission status चेक कर सकते हो। अगर आपको IGNOU से रिलेटेड कोई भी डाउट हो तो आप हमें इंस्टाग्राम, फेसबुक पे मैसेज करके पूछ सकते हो। आज की video अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कीजिए। And thanks for watching.